हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। I am sure कि आप में से हर किसी ने Indian Railway की सवारी तो जरूर की होगी, चाहे छोटा हो या बड़ा हो या बूढ़ा हो, सभी ने Indian Railway को इस्तेमाल किया होगा, देखा होगा। तो दोस्तों, आपने देखा होगा कि Indian Railway की जो डिब्बे होते हैं उनकी एक पैटर्न होती है कि आगे इंजन होता है, फिर गार्ड होता है, फिर जनरल कैटेगरी होती है, फिर स्लीपर होती है, फिर पेंट्री होती है, फिर एसी होती है, फिर sleeper class होता है, फिर जनरल कैटेगरी होती है, फिर लास्ट में फिर गार्ड के डिब्बे होते हैं। तो क्या कभी आपके माइंड में आया कि ये आखिर इसी तरह पैटर्न में क्यों होते हैं? खास करके एसी के जो डिब्बे होते हैं हर Train के अंदर वो बीचों बीच में होते हैं। आप Indian Railway के किसी भी Train के अंदर देखेंगे तो AC ke dabbe हमेशा बीच में होते हैं। आखिर ऐसा क्यों होता है? क्या कभी आपके माइंड में आया है? अगर नहीं आया होगा तो I am sure अब आ रहा होगा। तो आइए आपको बताते हैं कि आखिर एसी के डिब्बे आगे ना पीछे या फिर बीच में ही क्यों होते हैं। तो दोस्तों, इसकी कुछ वजह हैं जो आपको मैं बताने वाला हूं। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि जो पैटर्न है ये आज से नहीं बल्कि ये अंग्रेजों के जमाने से चला आ रहा है, यानी जब से अंग्रेजों ने Train बनाई तब से ये सिलसिला चला आ रहा है। तो अब एसी के जो डब्बे होते हैं उसमें कौन लोग सफर करते हैं? I am sure आप लोग जानते हैं कि जो अमीर लोग होते हैं, जो पैसे वाले होते हैं, जो कंफर्ट चाहते हैं, वीआईपी लोग एसी के डिब्बों में चलते हैं। तो जैसा कि जानते हैं कि शुरू शुरू में जब Train इंडिया के अंदर चली थी तो उस समय स्टीम इंजन होती थी या कोयले वाले इंजन होती थी, और उन इंजनों से बहुत शोर मचता था। यो छिक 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 या कोयले वाले की जो इंजन होती थी उनकी आवाज़ काफ़ी तेज होती है, लाउड होती है। तो उस नॉइज़ की वजह से जो, जो उसके बगल में, इंजन के बगल में डब्बे होते हैं उनमें शोर ज़्यादा मचता है। तो उस शोर से बचने के लिए एसी के डब्बों को बीच में रखा जाता है ताकि उन डब्बों में रहने वाले लोगों को आवाज़ ना मिले, ज़्यादा नॉइज ना मिले, जिससे कि ये जो वीआईपीज हैं उनको डिस्टर्बेंस ज़्यादा ना हो। और इसके साथ साथ जो बीच के डब्बे होते हैं Train के, उसमें झटके कम लगते हैं। जी हाँ, जो आगे के डब्बे होते हैं और जो पीछे के डब्बे होते हैं उनमें झटके ज़्यादा लगते हैं। तो यह भी एक वजह है कि एसी के जो डब्बे हैं बीच में रखे जाते हैं। लेकिन इसके साथ एक और बड़ी वजह है, और वह वजह है रेलवे प्लेटफॉर्म की जो बनावट है उसके हिसाब से। जी हाँ, जैसा माना जाता है कि जो एसी में जो लोग सफ़र करते हैं उनके पास टाइम कम होता है, वो इम्पोर्टेंट लोग होते हैं, तो, तो उनका टाइम बचाने के लिए एसी के डब्बों को भी बीच में रखा जाता है। क्योंकि Indian Railway के प्लेटफॉर्म को आप देखेंगे तो उसकी बनावट में जो एंट्री और एग्जिट होती है हमेशा रेलवे प्लेटफॉर्म के बीच में होती है। यानी जब जो बड़े लोग हैं, जब स्टेशन पे उनका प्लेटफॉर्म रुकता है तो वो सीधे अपने कोच से निकल के उनके सामने एंट्री और एग्जिट गेट दिख जाता है। तो दोस्तों, ये कुछ ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से शुरू से ही रेलवे के अंदर जो ac coaches हैं उनको बीच में रखा जाता रहा है। तो I am sure आपको यह knowledge अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों, इसी तरह के वीडियो को पाने के लिए जहां आपको knowledge, fact, ज्ञान की बातें मिले तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you, bye bye, जय हिंद, जय भारत।